अकाली दल पंजाब की कॉंग्रेस सरकार को गैंग्स्टर मुक्तार अंसारी के मामले में घेर रहा है इसे लेकर पंजाब की राजनिती गरम हो गई है अकाली दल के बड़ी नेता विक्रम सिंग मजाठिया ने कहा की सरकार के पास वेतन आयोग की शिपारिशें लागू करने का पैसा नहीं है लेकिन अंसारी का केस लड़ने के लिए सुप्रीन कोट के महंगे वकील की सेवा ली जा रही है जिससे ये सुनीचित किया जा सके की उत्तर प्रदेश का गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी जो रोपर जील में बंद है वो किसी भी हाल में अपने राज्चे यूपी में बापिस ना भेजा जा सके पैसे नहीं ऐसी स्कालर्शिप ली पैसे नहीं मगर जे मुट्यारन सारी ता केस लड़ना हुए ते सब तो टॉप ना वकील दिल्ली जाके सुप्रीम पोर्ट के लखा कुरूरा रुपी ये खर्च कर दिन देया की गैंक्स्टर यूपी ना जाए आज सेफ एवन स्टेट गैस्ट वी आईपी ट्रीटमंट ओना ते बर्ट दे ओना दी व्यादी सालगरा ओनानू जेल चे बैठे एटी वी आईपी फसिलिटीज देतिया ने इस सारे दुनिया चे ओपोन करके आज साल पूरे होगे है ना चार्ची तायर कीतिया ना उन्हें बेल मंदी है जद की तिन मुझे तो बाद चार्ची तायर ना होवे बंदेनु बेल आटमेटिकली मिल जल दी है और आल हलाते बन गई है कि सुप्रीम पोट चे एस गल्दी टिपनी हो रही है कि हाओ पंजाबे सेमलेसली प्रोटेक्टिंग अंसारी और एतों तक क्या जा रहे है कि सैद चीफ मिनिस्टर बनन दा वो खुआब राके दा है पंज आपको बता दे विक्रम सिंग मजाठिया का आरोप है कि पंजाम में होने वाले 2022 विधानसबा चुनाम में मुक्तार अंसारी के जरिये कॉंग्रेस चुनाम में गड़बड़ी कर सकती है इसलिए कॉंग्रेस मुक्तार अंसारी पर महर्बान है नियूज डेक्सक